Hello and Assalamu alaikum everyone My name is Muhammad Vakas Javed and welcome to Wiko Graphics आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि W8-bin या W8-bin E का जो फॉर्म है वो किस तरह फिल किया जाता है और उसको फिल करना क्यों इंपॉर्ट है जैसा कि मुझे अपर की तरफ से एक email रेसीव हुई है और सेम वही email आपको भी रेसीव होगी कि 31st December से पहले पहले आप यह फॉर्म फिल कर दें अगर आप फॉर्म नहीं फिल करेंगे तो जो यूएस में टेक्स के जो रूज है वह आपकी अपर की अर्निंग के अपर भी उस लिहाज से टेक्स डिडेक्ट होता है और उसके बाद जो अना अर्निंग उनको मिलती है तो अगर आप यह फॉर्म फिल नहीं करते तो आपकी जो आने वाली अर्निंग्स होंगी उनके पर एफेक्ट पढ़ेगा तो चले चलते हैं मैं आपके सामने यह फॉर्म फिल करत करने से पहले मैं थोड़ा आपको अपने बारें बता दो कि मैं एक टॉप रेटेड प्रफेशनल ग्राफिक डिजाइनर हूं जो पिछले पॉन साल से डिफ्रेंट फ्रीलांसिंग प्लाटफर्म से अपनी सर्वेसिस दे रहा हूं तो मैं अपने चैनल पे फाइबर अपव के प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं तो यह जिस तरह आप देख रहे हैं अपवर की तरफ से मुझे एक एमेल रिसीव होई होगी और इसमें यहीं लिखा हुआ है कि अगर फॉर्म आप 31 दिसम्बर तक नहीं फिल करते तो फिर क्या करेगा अपवर कॉटमेटिक लिए आपकी इस पर क्लिक करते हैं तो सबसे पहले यह आपको आपके अकाउंट पर लॉगिन करने के लिए कहेंगा तो आपने पासवर्ड और एमेल हो इंटर करके अकाउंट लॉगिन कर लेना है तो अकाउंट मैंने लॉगिन कर लिया है तो सबसे पहली जो चीज हमने इनको आते वक्त जो एड्रेस किया है या तो आप उटमेटिकली वह इनको जो ना यहां पर उसको यूज करने के लिए या फिर आप क्या काम करें आप यहां पर नीचे अपना मैनुवली जो एड्रेस है वह इंटर कर लें अगर आपकी एजनसी या कोई ऑफिस है या आप प्राइल वाला जो एड्रेस है वह यहां पर आ रहा है तो मैं इसको यहां पर सेव करूंगा तो इसको मैंने सेव के बार नेक्स्ट है डब्ली एट तो इसके बार मैं जब क्लिक करता हूं तो इसमें फर्स्ट चीज है कि I am not a US person पर पहली चीज तो आपने इसके पर स्लेक् आपने अपने लिखने है जो आपका अकाउंट के उपर है तो मैंने यहां पर लिख दिया इसके बाद है फैडरल टेक्स क्लासिफिकेशन तो इसको हम जब क्लिक करेंगे तो इसके अगर आपकी कंपनी है तो आप उससे रिलेटेड कर लें या अगर आप इंडिविजवल ह इसके बाद नेक्स आती है यहां पर डेट ऑफ बर्थ आपने अपनी यहां पर एड़ कर लेंगे मैं यहां पर अपनी डेट ऑफ बर्थ एड़ कर दिये जो मेरे डॉकुमेंट्स के अंदर है जो मेरे अकाउंट के अंदर मैंने दीवी तो ही मैंने यहां पर एड़ कर अब इसके बाद इसकी जो इसके जो थर्ड चीज है वो है टेक्स अडेंटिफिकेशन नमबर वह हमने इसके अंदर एड़ करना है तो यहां राइट पर एडिट को उप्शन है इसके अंदर कर लेंगे सब के अंदर सबसे पहले इसके अंदर उसमें बोला है कि आपने अपना यहांपर इसके बेट आपका और इसके बाद आप नेपर आप कर देना जो आपका के जो आपको फुल नेम है इसके बाद आप ने फिसके पर न इहांपर जो सटिफाई क adesso और आपने इसको भी सब्सक्राइब कर दिया है सबसे पहले इस वाना को पताया था के टेक्स रेजिडेंस सेकिंड था डवल्य एड बिन और उसके बाद था टेक्स अडिनिफिकेशन नंबर विए तीनों चीजे मैंने इनको सब्सक्राइब और मेरी इंफर्मेशन है वो इनको रसीव हो गई है आप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आप यह फॉर्म कर लेंगे और इससे 31 दिसंबर से पहले पहले सब्मेट करा देंगे ताकि आपकी अर्निंग से टेक्स डिटेक्शन ना हो अगर आपको फिर भी सब्सक्राइब के साथ तब तक अपना श्यार रखेगा अलाहाफिज